Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर रहे हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है जल संरक्षण, और इसका आज हम पार्ट थर्ड करेंगे। पार्ट टू तक हम कर चुके हैं, 78 क्वेश्चन हमारी हो चुके हैं, 79 क्वेश्चन आपके सामने हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं और इसी के साथ इसी पार्ट के साथ आपका चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 79, सिंधु सभ्यता की खुदाई में प्राप्त कौन से अवशेष जल संरक्षण को प्रदर्शित करते हैं? सिंधु सभ्यता में जो खुदाई में जो प्राप्त अवशेष हुए हैं उसमें कौन से ऐसी आकृतियां हमें मिली हैं जो जल संरक्षण को शो करती हैं? तो कौन सी आकृतियां हैं ऐसी? तो कुंड है, कूप है और नहरें हैं। जिस प्रकार के जो अवशेष हैं सिंधु सभ्यता में देखने को मिले हैं जो जल संरक्षण की विधि को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य ने किस झील का निर्माण करवाया था? कौटिल्य जो है उनके अर्थशास्त्र के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने किस झील का निर्माण करवाया था? तो उन्होंने किस झील का निर्माण करवाया? सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल संरक्षण से संबंधित निर्माण कौन कौन से हैं? जल संरक्षण से संबंधित जो निर्माण है वो कौन कौन से हैं? तो हमने देखने को मिलते हैं बांध है, खड़ीन है, एनीकट, कूप, झील, तालाब, पोखर, बावड़ी, झालरा, कुएं या कुई, जौहर और टांका। ये सभी कैसे हैं? ये सभी जल संरक्षण से संबंधित निर्माण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस शहर को सिटी ऑफ स्टेप वेल्स कहा जाता है? राजस्थान के किस शहर को सिटी ऑफ स्टेप वेल्स कहा जाता है? यानी ऐसा शहर जो ऐसे कुएं मतलब सीढ़ी वाले कुएं का शहर किसको कहा जाएगा? अगर हिंदी में बात करें तो वैसे सिटी ऑफ स्टेप वेल्स किसे कहा जाता है? अगर देखें तो बांध जो बूंदी है उसको सिटी ऑफ स्टेप वेल्स कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो city of step wells, step wells का मतलब बावड़ी को हम कहते हैं स्टेप वेल्स। और क्यों कहते हैं? क्योंकि कुएं के अंदर जब सीढ़ी नुमा आकृति बनी होती है, उतरने के लिए जब स्थितियां बनी होती हैं तो उसको बावड़ी कहा जाता है राजस्थान में। और जो बावड़ी है वो सबसे ज्यादा बूंदी में देखने को मिलती हैं। तो बूंदी में जो बावड़ी की अधिकता है उसकी वजह से बूंदी को सिटी ऑफ स्टेप वेल्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामान्यतः बावड़ी की आकृति किस प्रकार की होती है? सामान्यतः बावड़ी की जो आकृति है वो किस प्रकार की होती है? तो आकृति चतुष्कोणीय होती है, यानी चौकोर होती है, गोल भी देखने को मिलती है कई जगह पर।
गोल वर्तुल भी आकार की होती है। इस और जल स्रोत का एक साधन होती है क्योंकि बिल्कुल कुएँ जैसी होती है और काफ़ी गहराई में होती है ये, और इसमें आंगन नुमा भाग होता है जो सीढ़ियाँ लगी होती हैं जिसमें, और सीढ़ियाँ जिस पर स्थानीय जल्दी जल देवता जो होते हैं, जल देवता जो होते हैं उनकी मूर्तियाँ यहाँ देखने को मिलती हैं। स्थानीय जल देवताओं की मूर्तियाँ इसमें देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की प्रसिद्ध बावड़ियाँ कौन कौन सी हैं? राजस्थान की कोई प्रसिद्ध बावड़ियाँ हैं वो कौन कौन सी हैं? तो देखिए, तापी बावड़ी जोधपुर में है, भांडारेज बावड़ी दौसा के अंदर, विनाता बावड़ी चित्तौड़ के अंदर और चांद बावड़ी आभानेरी में। ये सभी क्या हैं? ये राजस्थान की वो प्रसिद्ध बावड़ियाँ हैं जो काफ़ी फेमस हैं। तापी बावड़ी जोधपुर, भांडारेज बावड़ी दौसा, विनाता बावड़ी चित्तौड़ और चांद बावड़ी आभानेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के प्रसिद्ध तालाब कौन कौन से हैं? तो राजस्थान के जो प्रसिद्ध तालाब हैं उसमें हेमाबास तालाब पाली के अंदर है, सरेरी और मेजा तालाब भीलवाड़ा के अंदर है, बानकी और सेनापानी तालाब चित्तौड़ में है और गड़ीसर और गजरूप सागर तालाब जो हैं वो जैसलमेर के अंदर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की प्रसिद्ध झीलें कौन कौन सी हैं? देखिए, राजस्थान की जो प्रसिद्ध झीलें हैं ये बहुत ज़्यादा फेमस और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं आपके क्वेश्चन के बिहाफ पे। तो देखिए, आना सागर झील अजमेर में, ये क्वेश्चन आपके आ चुका है। पिछोला और फतेह सागर झील उदयपुर में है। तालछापर झील चूरू, बाकली बांध जालौर, टोरडी सागर टोंक, सरदार समंद पाली, नवलखा झील बूंदी में और नौ चौकी झील राजसमंद के अंदर है। नौ चौकी झील भी आपका एक बार आ चुका है और आना सागर झील भी आ चुका है, तो निश्चित रूप से इनमें से कोई ना कोई आने की काफ़ी संभावना बनी रहती है। तो इन क्वेश्चंस को जरा ध्यान से देख लीजिएगा। आना सागर झील अजमेर में, पिछोला और फतेह सागर झील उदयपुर में, तालछापर झील चूरू के अंदर, बाकली बांध जालौर में, टोरडी सागर टोंक में, सरदार समंद पाली में, नवलखा झील बूंदी में और नौ चौकी झील राजसमंद के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल संरक्षण में प्रयुक्त पश्चिमी राजस्थान में रेतीले स्थानों में वर्षा जल का संचयन करने हेतु निर्मित नाड़ियां होती हैं। जो जल संरक्षण के लिए रेतीले स्थानों में पश्चिमी राजस्थान के अंदर वर्षा जल को संचित करने के लिए बनाई जाती नाड़ियां होती हैं वो कैसी होती हैं? तो देखिए, वो तालाब का वास्तविकता में छोटा रूप होती हैं और सामान्यतः चार से पाँच मीटर गहरी होती हैं। कैसी होती हैं वो? तालाब का छोटा रूप होती हैं और सामान्यतः चार से पाँच मीटर गहरी भी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिमी राजस्थान जल संरक्षण हेतु टांका का निर्माण आंतरिक भाग में किसका लेप किया जाता है? पश्चिमी राजस्थान में जो जल संरक्षण हेतु जो टांके बनाए जाते हैं उसका जो आंतरिक भाग होता है उसमें किसका लेप किया जाता है? तो उसमें राख और बिजली बजरी का लेप किया जाता है। किसका? राख और बजरी का क्यों किया जाता है? ताकि पानी रिसकर बाहर ना चला जाए। तो किसका? राख और बजरी का लेप किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टांका का निर्माण के लिए कितने गहरे गड्ढे खोदकर बनाया जाता है? टांका जो है उसके निर्माण के लिए कितने गहरे गड्ढे खोदे जाते हैं? तो इसके लिए पाँच से छह मीटर गहरे गड्ढे खोदे जाते हैं घर या खेत में, है ना। और इसको बनाकर इसके अंदर लेप कर दिया जाता है, उस राख का और बजरी का, उसके बाद इसको ऊपर से ढक दिया जाता है। इस तरीके से हम इसमें वर्षा जल संग्रह करने को, देखने को मिलता है। और जो आपकी राजस्थान सरकार द्वारा मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना है, उसके तहत भी टांकों का निर्माण काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जोहड़ और टांके के निर्माण में मुख्यतः क्या भिन्नता है? जोहड़ और टांके दोनों दिखने में और करने में लगभग एक जैसे दिखते हैं, लेकिन इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है जोहड़ और टांकों में? तो जोहड़ और टांके में एक मुख्य जो डिफरेंस ये है कि जो टांका होता है उसको ऊपर से बंद कर दिया जाता है, लेकिन जोहड़ होता है उसका जो मुख होता है वो खुला होता है, बड़ा भी होता है सामान्य तौर पर और गोल भी होता है, जबकि टांके में क्या होता है, ऊपरी भाग ढका हुआ होता है। यही इसमें मुख्य डिफरेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जोहड़ किस क्षेत्र में जल संग्रहण का मुख्य साधन है? जोहड़ किस क्षेत्र में जल संग्रहण का मुख्य कारण है? तो कौन से क्षेत्र में है ये? शेखावटी क्षेत्र में जो जोहड़ बहुत देखने को मिलती है और दूसरा हरियाणा के अंदर जोहड़ काफी देखने को मिलती है जल संग्रहण के लिए, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तालाब या खड़ीन में आगौर की भूमि में पाँच से छह मीटर के गड्ढे खोदकर किस जल संग्राहक आकृति का निर्माण किया जाता है? तालाब या जो खड़ीन होती है उसमें जो भूमि होती है उसमें पाँच से छह मीटर तक के गड्ढे खोद दिए जाते हैं। और क्यों? क्योंकि जल संग्रहण करने के लिए तो उस आकृति को क्या कहते हैं जिसमें पाँच से छह मीटर तक के गड्ढे खोद दिए गए तालाब या खड़ीन में, तो उसको कहा जाता है बेरी या छोटी कुई, बेरी या छोटी कुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेरी या छोटी कुई का व्यास सामान्यतः कितना होता है? बेरी या जो छोटी कुई है उसका जो व्यास होता है वो सामान्यतः कितना होता है? तो वो आपका दो से तीन फीट तक हो सकता है, दो से तीन फीट तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरी या छोटी कुई की दीवारों का निर्माण पत्थरों से क्यों किया जाता है? बेरी या जो छोटी कुई होती है उसका निर्माण किससे किया जाता है? पत्थरों से किया जाता है। और क्यों किया जाता है? क्योंकि भूमिगत जो जल जल है जो रिश्ता रहता है तो रिश्ते हुए भूमिगत जल को एकत्रित करने हेतु इसका दीवारों पे जो है दीवारों को पत्थरों से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेरी या छोटी कुई का उपयोग किस मौसम में किया जाता है? बेरी या छोटी कुई का उपयोग जो है वो किस मौसम में किया जाता है? तो बेरी या छोटी कुई का उपयोग ग्रीष्म ऋतु में वर्षा जल सूखने के बाद किया जाता है। बेरी या छोटी कुई का उपयोग ग्रीष्म ऋतु में वर्षा जल सूखने के बाद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरी या छोटी कुई सामान्यतः राजस्थान में किन जिलों में पाई जाती हैं? बेरी या छोटी कुई सामान्यतः राजस्थान में किन जिलों में पाई जाती हैं? किन जिलों में पाई जाती हैं ये? बाड़मेर और जैसलमेर में ये देखने को मिलती हैं। बाड़मेर या जैसलमेर में देखने को ये मिलती हैं सामान्य तौर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खड़ी जल संरक्षण तकनीक संबंधित है। खड़ी जो जल संरक्षण तकनीक है वो किसने बनाई थी या ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खड़ी जल संरक्षण व्यक्ति विशेष समुदाय से जुड़ी हुई है, तो ये किससे संबंधित है ऐसे? तो ये आपके जो मध्यकालीन में जैसलमेर के जो पालीवाल ब्राह्मण थे उनके द्वारा ये खड़ीन जल संरक्षण तकनीक का उपयोग किया गया था सर्वप्रथम। उन्होंने उनके द्वारा ये बनाई गई है खड़ीन जल संरक्षण तकनीक। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये आ चुका है। मध्यकालीन में जैसलमेर के जो पालीवाल ब्राह्मण हैं उनके द्वारा खड़ीन जल संरक्षण तकनीक का उपयोग किया गया था और ये जो है पेयजल और कृषि की सिंचाई के लिए काफी इंपॉर्टेंट और उत्तम तकनीकों में से एक मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खड़ी जल संरक्षण तकनीक किस हेतु उपयोग किया जाती है? तो हमने अभी देखा खड़ी जल संरक्षण तकनीक जो होती है वो उपयोग की जाती है कृषि और पेयजल हेतु। कृषि और पेयजल हेतु खड़ी जल संरक्षण तकनीक का उपयोग किया जाता है। खड़ी जल संरक्षण में क्या होता है? तो इसमें क्या होता है कि पहाड़ों के नीचे ढलानों पर दीवारें बना दी जाती हैं और जल को संचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहाड़ी भागों में वर्षा काल में बहते हुए जल को ढालू भागों पर मेड़ या दीवार लगाकर जल संरक्षण करने की प्रक्रिया कहलाती है। इसके बारे में हमने अभी बात की थी। पहाड़ी भागों में वर्षा काल में जो जल बह रहा होता है उसको ढालू भागों पर रोक दिया जाता है, किसकी सहायता से? दीवार या मेड़ लगाकर। तो इस प्रकार की जो जल संरक्षक तकनीक है वो क्या कहला कहलाती है? वो आपकी खड़ी प्रक्रिया या खड़ी तकनीक कहलाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा स्थानीय आधार पर जल संरक्षण हेतु कौन सी योजना लागू की गई है? भारत सरकार द्वारा स्थानीय आधार पर जल संरक्षण हेतु कौन सी योजना लागू की है? तो इस देखिए, भारत सरकार ने जल संरक्षण के लिए जल क्रांति अभियान प्रारंभ किया। जल क्रांति अभियान भारत सरकार द्वारा जल संरक्षण हेतु स्टार्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान सरकार द्वारा स्थानीय आधार पर जल संरक्षण हेतु कौन सी योजना लागू की है? राजस्थान सरकार द्वारा स्थानीय आधार पर जल संरक्षण हेतु कौन सी योजना लागू की है? तो वो आपकी मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना है, जो चार वर्षीय अभियान है। ठीक है, मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन परियोजना, इसके तहत क्या किया जाना है? इसके तहत जो पुराने जो आपके जल संरक्षण से संबंधित जो निर्माण है, जैसे कि बावड़ियाँ हो गई, कुएं हो गए, तालाब हो गए, तो इनकी जो मरम्मत कार्य है या फिर नए टाँके खुदवाना, ये सब क्या है? ये मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन परियोजना के तहत कितने गांवों को लाभान्वित किया जाना तय हुआ है? मुख्यमंत्री जो जल स्वावलंबन योजना है उसमें एक निश्चित क्षेत्र को ही टारगेट किया है, तो उसमें कितने गांवों को माना है इसके लिए टारगेट? तो ये आपके इक्कीस हजार गाँव हैं जिनको इससे लाभान्वित करने का उद्देश्य तय किया गया है। तो इसका मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन परियोजना के तहत इक्कीस हजार गांवों को लाभान्वित किया जाना तय हुआ है।
तो बच्चों, इसी के साथ आपका होता है ये चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।